हलो एब्रीबन स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में एस्टुडेंट फाइनली LNMU B.A.D. का जो एड्मिट काड है वो आ चुका है जो भी एस्टुडेंट B.A.D. का इंटरेंस एक्जाम दे रहे हैं अगर आपका एड्मिट काड डाउनलोड नहीं हो रहा है तो उस पर भी मैंने वीडियो बना दिया है कि कैसे आप एड्मिट काड डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको एक्जाम से रिलेटेड एड्मिट काड से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो देने वाले हैं कि exam center पर कितने वज़े जाना है exam center पर क्या क्या चीज जो है वो ले करके जाना है तो यहाँ पर देख सकते हैं instruction जो है वो दिया गया है आपको exam center पर जो आपको OMR seat मिलेगा उस पर आपको blue या black pen से ही dark जो है circle होगा उसको करना है आपको अपना pain जो है वो वो आपको objective type question होगा ठीक है student उसके बाद अपने परवेश परत को सुरक्षित रखेंगे जो admit card है उसका दो copy आप लोगों को ले जाना है एक sign करके वहाँ आपको दे देना है एक आपको रख लेना है ठीक है जिस पर invigilator का sign होगा वो अगर आप नहीं रखते हैं तो admission के time म आपको problem हो सकती है ठीक है student आपको exam जो है वो 11 बजे से है लेकिन आपको exam center पर 9 बजे से उपस्तित हो जाना है 10-50 के बाद आपको gate के अंदर entry नहीं मिलेगी ठीक है उसके बाद exam जो चलेगा वो 1 बजे तक चलेगा 1 बजे से पहले आपको बाहर नहीं जाने दिया जाएगा जो भी student entrance exam दे रहे हैं तो आपको क्या करना है valid ID proof लेकर के जाना है ठीक है आप 10-12 का marksit ले जा सकते है voter ID card, अधार card, DL जो है वो लेकर के जा सकते है ठीक है student उसके बाद आपको mask जो है वो लेकर के जाना है mask compulsory है ठीक है उसके बाद mask जो है वो आपको हमेशा पहनना है ठी ठीक है उसके बाद नीचे पर यहाँ पर देख सकते हैं कुछ instruction और दिया गया है candidate has to submit this copy of admit card invasilator signing in ठीक है invasilator को sign करने के बाद इस copy को आपको जो है इस परवेश पत्र की इस परती को के अंदरा विक्षक को जो है वो आपको swap ना है ठीक है एक admit card देख सकते है एक यहाँ पर उपर में है ठीक है एक नीचे में admit card है ठीक है तो एक copy जो है वो आपको के अंदर पर उनको swap देना है एक copy आपको रख लेना है जिससे admission में आपको problem नहों हो ठीक है जैसे ही कोई update आता है वीडियो के माध्यम से आप सबोक मैं update दूंगा ठीक है student अगर कहीं कोई doubt होता ह है तो वीडियो के comment section में हमें comment कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं next video में next update के साथ तब तक के लिए जैहिन thanks for